स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम टॉप 50 क्वेश्चन दिल्ली सल्तनत काल का हम लेकर के आए हैं और दिल्ली सल्तनत काल से ये टॉप जो 50 क्वेश्चन है वो आपका सामान्य अध्ययन के पेपर के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो एक एक करके इसका क्वेश्चन देख लेते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का संकलन किया गया है, तो उम्मीद करते हैं कि एग्ज़ाम में आप लोगों के लिए ये बेहतर होगा। इसको आप लोग एक बार ज़रूर देख लें। चलिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया? तो पहला इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी ने। सर्वप्रथम अलाउद्दीन खिलजी गया था, दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया था। उसके बाद फिर इन्होंने अपने एक दास मलिक कफूर को सेनापति बना करके दक्षिणी भारत को विजय करने के लिए भेजा था भेजा था। लेकिन सर्वप्रथम अलाउद्दीन खिलजी जो है भारत को पराजित करने का प्रयास किया था, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर दो में बोला कि गुलाम वंश के निम्न शासकों को सही क्रम में सजाएं। ठीक है, तो, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जब मोहम्मद गोरी आया तो उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को बैठाया था गद्दी पे, तो एक पहले नंबर पे आ जाएगा। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद फिर आया था आपका, यहाँ पे याद रखिएगा इल्तुतमिश से पहले, ठीक है, इल्तुतमिश से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आरम शाह बैठा था और आरम शाह के बाद फिर इल्तुतमिश बैठा था और इल्तुतमिश के बाद फिर बलबन बैठा था। तो यानी कि एक चार दो तीन, एक चार दो तीन ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये थ्री नंबर में, तीसरा नंबर बोला निम्नलिखित में से किस शासक को मध्यकालीन भारत का अकबर कहा जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर पूछा जाता है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक को। इसके जन सहयोगी कार्य को देखते हुए इसे मध्यकालीन का भारत का अकबर कहा जाता था। नेक्स्ट है ये क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है किस शासक ने अपने आप को खलीफा घोषित किया? ठीक है, तो देखिए चौथा का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मुबारक शाह खिलजी। याद रखिएगा किस शासक ने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? तो मुबारक शाह खिलजी ने अपने आप को खलीफा घोषित किया था। पांचवा नंबर में आइए, भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई ये आप लोग सभी लोग को पता होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। नेक्स्ट आइए सिक्स नंबर में, सिक्स में बोल रहा है कि गुल गुल उखी, यहाँ पे गुलरुखी होगा, गुलरुखी के उपनाम से कौन सा शासक कविताएं लिखता था? तो सिक्स का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिकंदर लोदी।
नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सेवन में, अलाउद्दीन के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी रामचंद्र देव था। आठवां नंबर में आइए, किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया? तो आठवां का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक। जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि फिरोज शाह तुगलक था जो था वो जन सहयोगी कार्य बहुत सारा किया था, ठीक है, इसीलिए इसको मध्यकालीन का अकबर कहा जाता है। नेक्स्ट आइए नाइन नंबर में, नाइन नंबर बोल रहा है कि किस शासक को भारत के इतिहास में बुद्धिमान पागल एवं मनियारों का राजकुमार कहा जाता है? तो ये नाइन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक को बुद्धिमान पागल एवं मनियारों का राजकुमार कहा जाता था। नेक्स्ट आइए दस नंबर में बोला निम्नलिखित में तुगलकनामा के रचनाकार कौन है? तो तुगलकनामा के रचनाकार कौन है? तो इसका दसवां का सही हो जाएगा ऑप्शन सी अमीर खुसरो। नेक्स्ट है ये ग्यारह नंबर में बोला तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। और तैमूर लंग के आक्रमण के कारण ही सल्तनत काल का पतन होना शुरुआत हो गया, यानी कि उसका मतलब तैमूर लंग के बाद ही पतन होना शुरू हो गया दिल्ली सल्तनत का। बारह नंबर में आइए, बारह नंबर बोल रहा है कि सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी कौन था? यहाँ पे देखिए सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी पूछ रहा है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा चौधरी था। तेरह नंबर में आइए, तेरह नंबर बोल रहा है कि किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण कहा है? तो तेरह का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक को। नेक्स्ट आइए चौदह नंबर में, चौदह नंबर यहाँ पे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछ रहा है, तो चौदह का देखिए देख लेते हैं यहाँ पे एक एक करके। भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण सात सौ बारह ईस्वी में किया गया, सही है। जजिया कर की शुरुआत मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा की गई, ये भी सही है। देखिए जजिया कर की जो शुरुआत थी वो मोहम्मद बिन कासिम के समय ही शुरुआत कर दी गई थी, तो ऑप्शन बी इसका सही है। अरबों द्वारा सिंध विजय का वर्णन चचनामा पुस्तक में किया गया है, सी भी सही है। और डी पूछ बोल रहा है कि सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक मोहम्मद बिन कासिम था, जो कि गलत है। देखिए सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक ऐसे गजनवी था, लेकिन अगर सल्तनत काल में पूछेगा तो इल्तुतमिश था।
तो डी ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कौन गलत है, तो ऑप्शन डी इसका गलत हो जाएगा, बाकी सब सही है। चलिए यहाँ पे मिलान करना है आपको पंद्रह नंबर में, तो पंद्रह में यहाँ पे मिलान कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो मिलान करने से पहले हम लोग देख लेते हैं, तो यहाँ पे हम लोग मिला लेते हैं। तो किताब उल यामिनी किसने लेखा, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हो जाएंगे उतबी, तो ए का दो सही हो जाएगा। शाहनामा, शाहनामा का लेखक फिरदौसी हो जाएंगे, तो इसका ऑप्शन फोर हो जाएगा। तहकीक ए हिंद, इसके जो लेखक हैं अलबरूनी हो जाएंगे, तो इसका वन हो जाएगा। और चचनामा जो हो जाएगा वो चचनामा के लेखक जो हैं वो ऑप्शन तीन हो जाएगा, अली कुफी। और अली कुफी को ही अली अहमद भी कहीं कहीं कहा जाता है, तो आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा। चचनामा के जो लेखक हैं वो है अली कुफी या फिर अली अहमद। तो इस तरह से इसका जो सही मैच हो जाएगा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सोलह में। सोलह में यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कौन सुमिलित नहीं है, तो आप लोग बताएं इसका आंसर कि कौन सा सुमिलित नहीं होगा। तो इसका जो सही है देख लीजिए, सबसे पहले एक एक करके ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी सही है, गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीता था। और तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ये भी सही है, इसमें भी गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें गौरी जीता था और पृथ्वीराज चौहान हार गया था। ऑप्शन सी है चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी, ये भी सही है और ये जयचंद और गौरी के बीच लड़ा गया था। ऑप्शन डी जो है तराइन का तृतीय युद्ध, तीसरा युद्ध ये लड़ा ही नहीं गया था ग्यारह सौ तिरानवे में, तो ये ऑप्शन गलत है, ऑप्शन डी तो इसका हो जाएगा। सत्रह नंबर में आइए, सत्रह में बोला कि निम्नलिखित में से किस शासक को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। तो देखिए गौरी जब कुतुबुद्दीन ऐबक को बनाया अपने गुलाम को, तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था, और कुतुबुद्दीन ऐबक भी अपने गुलाम को बनाया तो इल्तुतमिश था। तो इसलिए ये इल्तुतमिश था जो कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो गौरी का गुलाम था। तो इस तरह से यहाँ पे जो इल्तुतमिश हो जाएगा गुलामों का गुलाम, गुलामों का गुलाम, तो ये इल्तुतमिश हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए अठारह नंबर में, अठारह बोला कि लाख बख्श, पील बख्श एवं कुरान ख्वाक आदि उपनामों से किसे जाना जाता है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी कुतुबुद्दीन ऐबक। तो लाख बख्श तो आप लोग जानते होंगे, ये दोनों याद कर लीजिए, पील बख्श और कुरान ख्वा भी कुतुबुद्दीन ऐबक को ही कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट आइए उन्नीस नंबर में, उन्नीस में बोला कि किस शासक के शासनकाल में सिंचाई कर लगाया गया था। तो उन्नीस का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक के समय, ठीक है। और क्या हुआ था कि सिंचाई कर लगाया गया था, ठीक है। और इसका नहरों की जो शुरुआत हो गई थी वो गयासुद्दीन तुगलक के समय ही हो गई थी, लेकिन जो सिंचाई कर लगाया गया था वो ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था।
बीस नंबर में आइए, बोला निम्न में से किसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया? तो यहाँ पे देखिए अलाई दरवाजा हो जाएगा। अलाई दरवाजा मोहम्मद अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। और उसके बाद फिर देखिए लाल सीरी का किला जो था वो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, और जमायत खाना मस्जिद ये भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। केवल लाल महल जो है वो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इसका निर्माण नहीं करवाया गया था। लाल महल का जो निर्माण है वो बलबन के द्वारा करवाया गया था। तो इस तरह से ऑप्शन में यहाँ पे हो जाएगा एक दो चार, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये इक्कीस नंबर में, दिल्ली सल्तनत का एकमात्र शासक कौन है जिसकी मृत्यु युद्ध के दौरान हुई है? तो इक्कीस का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी इब्राहिम लोदी। दिल्ली सल्तनत काल का यही एकमात्र शासक था जिसकी मृत्यु युद्ध के दौरान हो गई थी, बाकी किसी शासक का मृत्यु युद्ध के दौरान नहीं हुई थी। नेक्स्ट आइए बाईस नंबर में, भूमि मापने की इकाई गज ए सिकंदरी का प्रचलन दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने करवाया था? तो बाईस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिकंदर लोदी ने। नेक्स्ट आइए तेईस नंबर में, तेईस नंबर बोल रहा है क्वेश्चन कि दिल्ली सल्तनत का वह शासक कौन है जो टोपी सीकर अपना जीवन यापन करता था? तो तेईस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नसरुद्दीन मोहम्मद। चौबीस नंबर में आइए, बोल रहा है कि कि, एक मिनट, हाँ चौबीस में, चौबीस नंबर जो क्वेश्चन है उसमें बोल रहा है कि किताब उल हिंद पुस्तक किस भाषा में लिखी गई? तो चौबीस का देखिए किताब उल हिंद के जो लेखक हैं वो अल बरूनी है और इन्होंने अरबी भाषा में इसको लिखा था, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये पच्चीस में, गुलाम वंश के वास्तविक संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? तो गुलाम वंश का जब वास्तविक संस्थापक पूछेगा तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इल्तुतमिश। नेक्स्ट है ये छब्बीस में, बोला दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा शासनकाल किस शासक कर रहा है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, तो छब्बीस का आप लोग नोट कर लें। ऑप्शन ए हो जाएगा बहलोल लोदी, जो कि लोदी वंश का संस्थापक था, याद रखिएगा। नेक्स्ट है ये सत्ताईस नंबर में, सल्तनत काल का कौन सा वंश अफगान मुसलमानों द्वारा स्थापित किया गया था? तो ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा लोदी वंश। ये जो थे ये अफगान मुसलमान जो थे वही लोदी वंश की संस्थापना किए थे। नेक्स्ट है ये अट्ठाईस नंबर में बोला कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लें, ठीक है। तो पहला कथन दिया गया कि सर्वप्रथम युद्ध सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के इल्तुतमिश द्वारा जारी किए गए। दूसरा बोला कि इक्ता प्रथा की शुरुआत मोहम्मद बिन कासिम द्वारा की गई, ठीक है। तो इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा कथन सही है, तो देखिए पहला कथन जो है वो सही है, सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के जो है वो इल्तुतमिश के द्वारा जारी किया गया था। दूसरा जो कथन है वो गलत है।
इक्ता प्रथा की शुरुआत जो है मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा नहीं, इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। तो इस हिसाब से इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, केवल कथन एक सही है। नेक्स्ट आइए उनतीस नंबर में बोला कि दिल्ली, दिल्ली में स्थित कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो इसका जो निर्माण जो करवाया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ऑप्शन सी। पूछता है कभी कभी कि कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद किस कहाँ पे है, तो इसका आंसर याद रखिएगा ये दिल्ली में है, जिसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। नेक्स्ट आइए तीस नंबर, इसको याद कर लीजिएगा, उलूग खां की उपाधि किस शासक को प्रदान की गई थी? तो तीस का इसका जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी बलबन को। उलूग खां की उपाधि बलबन को प्रदान की गई थी। बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, अधिकतर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ ही जाता है, तो तीस का आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आइए इकतीस नंबर, मिलान करना है, ठीक है। यहाँ पे दिया गया है सूची वन और सूची दो। सूची वन में है कि आरिज मुमालिक, जैसे एक प्रधान जो पद होता है उसका है, और ये किस से संबंधित है उसका यहाँ पे सूची दो में दिया गया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। तो आरिज मुमालिक, ठीक है, तो आरिज मुमालिक जो हो जाएगा वो है सैन्य विभाग से, सैन्य विभाग के प्रधान को आरिज मुमालिक कहा जाता था, तो ए का फोर हो जाएगा। उसके बाद आइए बरीद ए, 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 ए मुमालिक, ये बरीद ए मुमालिक हो जाएगा, ठीक है। तो बरीद ए मुमालिक जो था इसका हो जाएगा गुप्तचर विभाग के प्रधान को ये कहा जाता था, तो दो का यहाँ पे तीन हो जाएगा। काजी उल काजी उल कुजात जो है वो यहाँ पे हो जाएगा न्याय विभाग का प्रधान, और सदर उस सुदूर जो है वो धर्म विभाग का प्रधान हो जाएगा, यानी फोर का वन, यानी एक का एक जो है यहाँ पे चार हो जाएगा, तीन दो एक, तो चार तीन दो एक किसका में है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए बत्तीस नंबर में, भारत में मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता निम्न में से किसे माना जाता है? तो बत्तीस का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी इल्तुतमिश को। नेक्स्ट आइए तैंतीस नंबर में, थर्टी थ्री में यहाँ पे बोल रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो यहाँ पे देख लेते हैं एक एक करके कथन। पहला बोला उसने स्वयं को सिकंदर ए सानी की उपाधि प्रदान की, सही है। दूसरा बोला अलाउद्दीन खिलजी ने अन्य कर के रूप में घर कर एवं चराई कर लगाया, ये भी सही है। अपने खिलाफ हो रहे विद्रोह को शांत करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने चार अध्यादेश जारी की, ये भी सही है। और इक्ता प्रथा की समाप्ति अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई, ये भी सही है। यानी कि इसमें जितने भी कथन दिए गए हैं ये सभी सही है, तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये चौंतीस नंबर में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने प्रारंभ किया? तो चौंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक ने।
नेक्स्ट आइए पैंतीस नंबर में, पैंतीस में बोला कि निम्नलिखित में कौन सुमिलित नहीं है, ठीक है। तो पैंतीस में कौन सुमिलित नहीं है, तो यहाँ पे देखिए छप्पन कोट दुर्ग का निर्माण गयासुद्दीन तुगलक किया है, ये सही है। हौज शमसी का जो निर्माण है वो इल्तुतमिश ने किया, सही है। हौज खास का जो निर्माण है वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया है, ये भी सही है। आदिल ये आदिलाबाद का किला फिरोज शाह तुगलक किया, ये गलत है। आदिल आदिलाबाद का किला जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक न तुगलक ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए, नेक्स्ट आइए थर्टी सिक्स में बोला फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दीवान ए इस्तिहाक का संबंध किससे है? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा स्थापित दीवान ए इस्तिहाक का संबंध किससे है? तो ये हो जाएगा पेंशन से ये संबंधित है, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए थर्टी सेवन में, निम्नलिखित सूची वन सूची दो को सुमिलित करें। यहाँ पे कर है, ठीक है, और उसके बाद इस कर को किससे लिया जाता था वो संबंधित सूची दो में दिया गया है। तो ये जो है एकदम इंपॉर्टेंट है, सैंतीस नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा। उश्र कर जो है, याद रखिएगा, उश्र कर जो है वो मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था, तो एक का यहाँ पे दो हो जाएगा। और खराज देखिए, खराज जो है वो गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था, तो दो का वन हो जाएगा, ठीक। अब आइए जजिया, तो जजिया क्या था? तो जजिया गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था, तो तीन का आपका हो जाएगा फोर। और जकात क्या था? तो जकात जो था वो मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था, तो फोर का हो जाएगा थ्री। आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। तो इस हिसाब से इसका जो ऑप्शन हो जाएगा सही वो हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट आइए अड़तीस नंबर में बोल रहा है कि कौन निम्न में से सुमिलित नहीं है, तो इसमें से कौन सुमिलित नहीं है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी तबकात ए नासिरी। ये जो है इसके जो लेखक अमीर खुसरो नहीं है, इसके लेखक है मिन्हाज उस सिराज। तबकात तबकात ए नासिरी के जो लेखक हैं वो मिन्हाज उस सिराज हैं। बाकी इसमें सभी जो कथन दिया गया है बाकी सब सही हैं। नेक्स्ट है उनचालीस नंबर में, यहाँ पे विभाग है उससे संबंधित क्षेत्र है, मिलान करना है तो दीवान को ही आप लोग जानते होंगे कृषि विभाग। दीवान अर्ज जो है तो दीवान अर्ज आप लोग का क्या, अच्छा दीवान को ही जो कृषि विभाग था वो किसने बनवाया था, तो ये एमबीटी के द्वारा इसको बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद आइए दीवान ए अर्ज, तो दीवान ए अर्ज जो हो जाएगा वो सैन्य विभाग था, और ये किसने बनाया था, तो दीवान ए अर्ज जो था वो बलबन ने बनाया था। नेक्स्ट आइए दीवान ए मुस्तखराज, तो दीवान ए जो मुस्तखराज है ये वित्त विभाग हो जाएगा। और उसके बाद जो बच गया दीवान ए ईसा, तो दीवान ए ईसा जो हो जाएगा वो हो जाएगा पत्राचार विभाग।
तो इस तरह से इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये चालीस नंबर में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जब वह शासक बना तो वह शरीयत के कानूनों एवं आदेशों से स्वतंत्र था। उपयुक्त कथन बर्नी ने किस शासक के संबंध में कहा है? तो चालीस ये इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन सी हो, हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में ये कथन अलबरूनी बर्नी ने कहा था। ठीक है, इकतालीस नंबर में आइए, सिकंदर लोदी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है सिकंदर लोदी के संबंध में? तो इकतालीस का यहाँ पे देख लें, आगरा को राजधानी बनाया सिकंदर लोदी ने, सही है। ज्वालामुखी मंदिर को ध्वस्त किया, ये भी सही है। ताजिया निकालना प्रारंभ करवाया, ये गलत है, इन्हों इसने ताजिया प्रारंभ नहीं बल्कि बंद करवाया था। सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की, ये गलत है। सिकंदर ए सानी की उपाधि जो था वो अलाउद्दीन खिलजी ने धरा था। तो यहाँ पे असत्य पूछ रहा है तो तीन और चार असत्य है, तो यहाँ पे तीन और चार ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर बयालीस में। बयालीस में बोल रहा है, हम्म चलिए बयालीस में बोल रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में किस व्यक्ति ने कहा कि अंततः लोगों को उससे और उसे लोगों से मुक्ति मिल गई? तो बयालीस का इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, बदायूनी ने। तैतालीस नंबर में आइए, निम्नलिखित में से कौन सुमलित नहीं है? तो कौन सुमलित नहीं है? तो देखिए गाजी जो है उपाधि ये गयासुद्दीन तुगलक ने धारण किया था। यामनी उल खलीफा ये इल्तुतमिश नहीं था, बल्कि ये जो था ये अल, ये अलाउद्दीन खिलजी ने ये उपाधि धारण किया था यामुनी उल खलीफा का। तो ऑप्शन बी ही जो है वो गलत है। चौवालीस में आइए, किस आ, किस शासक ने सिक्कों पर खलीफा का नाम अंकित करवाया था? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो चौवालीस का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन डी फिरोज शाह तुगलक ने। खलीफा को खुश करने के लिए सिक्कों पर खलीफा का नाम अंकित करवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट आइए पैंतालीस में, किस व्यक्ति ने गयासुद्दीन तुगलक के विषय में कहा कि गयासुद्दीन तुगलक अपने मुकुट के नीचे सैकड़ों पंडितों की बुद्धि छिपाए रखता है? तो 45 का ये सही हो जाएगा ऑप्शन ए अमीर खुसरो ने। तो ये सब आप लोग का कथन भी है, याद किया कीजिए कि ये सब, क्योंकि ये सब बहुत प्रचलित कथन है। ठीक है, छियालीस नंबर में ये राणा कुंभा द्वारा कृति स्तंभ का निर्माण किस क्षेत्र पर विजय के उपलक्ष्य में करवाया गया था? चलिए इसका आंसर आप लोग जल्दी से दीजिए। छियालीस नंबर का राणा कुंभा द्वारा कृति स्तंभ का निर्माण किस क्षेत्र पर विजय के उपलक्ष्य में करवाया गया था? तो देखिए इसमें से बहुत सारे अधिकतर जो स्टूडेंट है वो आंसर मार देते हैं बिना सोचे समझे चित्तौड़, जो कि चित्तौड़ गलत हो जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मालवा। मालवा विजय के उपलक्ष्य में राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट आइए सैंतालीस नंबर में, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने स्वयं को पैगंबर का वंशज बताया है? तो सैंतालीस नंबर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी खिर्ज खां, और ये सैयद वंश का है। ठीक है, याद रखिएगा।
48 नंबर में ये फिरोज शाह तुगलक द्वारा बनाए गए शहरों में शामिल है। तो फिरोज शाह तुगलक द्वारा कौन-कौन से शहर बनाए गए हैं? तो यहाँ पे देखिए जौनपुर बनाया गया है, फतेहाबाद बनाया गया है, फिरोजपुर बताया गया है और हिसार भी बनाया गया है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आइए उनचास नंबर में। उनचास नंबर बोल रहा है कि राजमुंदरी के अभिलेखों में किस शासक को विश्व का खान कहा गया है? तो उनचास का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन डी मोहम्मद बिन तुगलक को। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर पचास में बोरा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? याद रखिए सत्य नहीं है पूछ रहा है। तो अकाल संहिता की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा की गई, सही है। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम शासक जो था वो फिरोज शाह तुगलक था, ये भी सही है। सर्वप्रथम सिंचाई कर फिरोज शाह तुगलक द्वारा लगाया गया, ये भी सही है। सिजदा और पाबोस प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई, यहाँ पे चौथा जो ऑप्शन है ये गलत है। सिजदा और पाबोस, सिजदा मतलब सर झुकाना, पाबोस मतलब उसके पैर को चूमना था, ठीक है। तो ये जो था प्रथा ये अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा नहीं बलबन के द्वारा शुरुआत की गई थी। तो यहाँ पे डी ही ऑप्शन इसका हो जाएगा। तो इस तरह से करके दिल्ली सल्तनत का जो टॉप 50 क्वेश्चन था वो हम आप जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता था वो मैंने आप लोग के सामने प्रस्तुत किया है। उम्मीद करते हैं कि ये सीरीज आप लोग को अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पे टॉप क्वेश्चन लेकर के। तब तक के लिए आप इस वीडियो को अच्छे से रिवीजन कर लें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।